बिती रात अजमेर के जनाना अस्पिताल के नजदी के एक पिकप ने बाइक को मारी जोरदार टकर बाइक सवार एक युवक की होई बौके पर मौत तो दूसरा हुआ गायल पिकप चालक ने दो से धाइक किलोमेटर तक बाइक और युवक को गसीटा मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल और मौत को एक सवाट अबूलेंस से पुचाया अस्पिताल मौत और घायल नागोर के बसी के हैं रहने वाले बुधवार रात अजमेर से बसी लोट रहे बाइक सवार को सामने से आ रही पिकप ने जोरदार टकर मार दी टकर इतनी भीशन थी कि पिकप चालक बाइक और युवक को दो से धाइ किलोमेटर तक गसीटा ले गया इस दुरगटना में एक युवक की मौके पर मौत होगी जब की दूसरा घायल हुआ है मरतक के परिचित लोकेश दाइवा ने बताएगी सोनू रायका और बुधराज पुत्र छोगरा माली परबसर नागोर बसी से अजवेर पहुँचे थे और वापस बाइक से बसी लोट रहे थे तबी रात के समय जनाना अस्पिताल के रजदीक पिकप ने जूरदा टक कर मार दी इस दुरगटना में बुधराज पुत्र छोगरा माली की मौत हो गई जब की सोनू रायका घायल हुआ है उसके पैर में फैक्चर हुआ है जिसका इलाज अस्पिताल में जारी है उसने बताए कि पुलिस दौरा ही उन्हें गटना की जानकारी मिली जिसके बाद यहां पहुँचे हैं अग्यात पिकप चालक के घ्राव मुकतमा दर्च करा दिये गया है फुलिस मामले की चांच कर रही है और हाथ वेक्चर हो गया है तो उनका फ्लाश्टर बगरा पट्री बगरा जो भी रहा का एकटा करम है फुरी गटना कैसे हो ती यह गाउंबसी के रहने वाले है जो डिस्ट्रिक नापर पड़ता तेसिल परवसर है और यह जनाना के आस्मा अपने अजमेर में जनाने के प अधाले है यह ट्रेक्टर जलाता है वैसे तो मतलब अनिंत तो कर वो गाड़ी आई थी यह पिर मतलब यह सामने से घाड़ी आई है को सामने से हो सकता कि वह एक्चल में में नहीं थे लेकिन मेरे बाही यह चोटे इनोंने बताया जिसने साब से में आपको पता रहा हूंग आप इसे जोड़ा रहा है यह जोड़ी में प्लीस को शिकाए देती आलागी लेकर आने वाले पिलीस है पिलिस ओनों ने हमारे को इंपव्कों के तब है खतका है खतक है है खतक हाएख।